कि अपनी और कंपनी के साथ जुड़े हुए हर कर्मचारी को हर स्टाफ को कंपनी को सब को चेंज करना चाहती हूँ जैसे कि आप सब जानते हैं कि संजना एक पागल नड़की है और किसे ने उसके कान में ये फूक दिया है कि उसकी कंपनी बहुत ही बोरिंग सी लगती है तो आड एजनसी कहते हैं यूजवली कि आड एजनसी बहुत ही कूल होती है दिखने में बहुत फंकी होती है कि लोग बड़े यंग्स्टर्स होते हैं ऐसा सब होता है तो वो अब सब कुछ बदलना चाहती है और वो ही कर रही है जिसे के बात करें तो मैंशे साजनसी बहुत नजरा रहे हैं कि इस उनको सप्राइज लग रहा है कि आप कंपनी को बहुत यह करना चाहर ही हैं इस बार ऐसा क्या नया दो दो कैमरे कहां देखूं चलेगा? चलेगा. तो हमेशा की तरह मिस्स साजन गन्फ्यूज रह जाते हैं कि इस बार क्या नया कुछ करेंगी संजना माडम? तो अब ये तो कुछ बहुत ही अलग हो गया है क्योंकि हमेशा हर एपिसोड में कोई प्रैंग होता है, कुछ होता है. लेकिन इस एपिसोड में संजना एंप्लोईज के लुक को ही बदलना चाहती है और मिस्स साजन तो ऐसे कूल और फंकी और है तो है नहीं, तो लेट सी वेदर वो अपने आपको मॉडिफाई कर पाएंगे या नहीं? अब इंट्रेस्टिंग से लोने वाला आगे? मुझे खुद मालूम नहीं है, पहला सीन हम लोगों शूट किया है तो जब आगे पता नहीं सोरी कैसे जाए कि तो लास्टिंग से लिए कुछ कहना चाहिए कि किसके लिए और अच्छा, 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 मैं आउडियंस से यह कहना चाहूंगी कि हमारी शो आप हमें चोड़ के तो नहीं जाएंगे, तो हम कुछ और इंट्रिस्टिंग स्टोरी लाइन लेकर आने वाले हैं, ताकि आप ऐसे ऐसे नवरात्री दांडिया खेलते गलते, एक आपकी आँख ऐसे टेलिविजन पे हो, आम नहीं चाहते कि हम आप हमें भूल जाएं उन न मातरी के, बहुत सारी बधाईया देना चाहती हूं, खूब खेले, मातरानी को याद करें, और इंजोई करें!